दोस्तों, अगर आपने एक बार इन सैंडविच को बना के खा लिया तो आप इन सैंडविच के दीवाने हो जाएँगे। और इनको बनाने के लिए मैंने ब्रेड का इस्तेमाल नहीं किया है। ये सैंडविच मक्के के आटे और मटर का इस्तेमाल करके बनाए गए हैं और आप देख सकते हैं कितने बढ़िया सैंडविच बने हैं। और इन सैंडविच को आप टमाटो केचप या फिर हरी चटनी के साथ खा सकते हैं। खाने में स्वादिष्ट होते हैं। तो चलिए फटाफट से सैंडविच को बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने लिए यहाँ पर एक कप भर के फ्रेश ताज़ी हरी मटर और यहाँ पर डाला है मैंने एक छोटा अदरक का टुकड़ा, चार लहसुन की कलियाँ, एक कटी हुई हरी मिर्च, आधा कप पानी और सबको हम कर लेंगे बारीक ग्राइंड। ये देखिए पेस्ट यहाँ पर हमारा बन गया है और एकदम बारीक पिसा है ये। पिसे हुए पेस्ट को निकालेंगे हम एक बाउल में। अब हम इसमें डालेंगे एक कप मक्के का आटा, एक चौथाई कप गेहूँ का आटा, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, एक चौथाई चम्मच धनिया पाउडर, एक चौथाई चम्मच गरम मसाला, आधा चम्मच जीरा, आधा चम्मच नमक। मिला देंगे सारी चीज़ों को हम अच्छे से। मिलाने के बाद इसी जार में डाला है मैंने एक कप पानी और पानी को हम धीरे धीरे डालेंगे, इकट्ठा नहीं डालेंगे। और हमें यहाँ पर इसका थिक सा पेस्ट तैयार करना है। ये देखिए पेस्ट यहाँ पर बन गया है। तो इसमें डाला है मैंने दो चुटकी बेकिंग सोडा। बेकिंग सोडा ज़रूर डालें क्योंकि इसको डालने से ही ये जो सैंडविच है सॉफ्ट बनते हैं। मिला देंगे बेकिंग सोडे को अच्छे से। तो ये यहाँ पर हमारा सैंडविच का परफेक्ट पेस्ट हो गया है बनके तैयार। अब यहाँ पर मेरे पास सैंडविच मेकर है, इसको करेंगे हम तेल से अच्छे से ग्रीस। ये गैस वाला सैंडविच मेकर है, अगर आपके पास इलेक्ट्रॉनिक सैंडविच मेकर हो तो आप उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और सैंडविच मेकर में हम तैयार किए हुए पेस्ट को अच्छे से फैला देंगे और फैलाने के बाद इसके हम ऊपर तरफ भी थोड़ा सा तेल लगाएँगे और इसको कर देंगे बंद। और बंद करने के बाद चलिए इसको रख लेते हैं हम डायरेक्ट ही गैस पे। अभी हमें यहाँ पर गैस का फ्लेम लो करना है। लो फ्लेम पे इसको हमें लगभग दो से तीन मिनट इसी तरीके से सेकना है। मैंने एक बार इसको चेक कर लिया है, ये नीचे से सिक गया है तो इसको हम पलट लेते हैं और दूसरी तरफ भी लगभग दो मिनट तक इसी तरीके से इसको सेक लेते हैं। दो मिनट बाद ये देखिए सैंडविच यहाँ पर हमारा बन गया है तो इसको हम निकाल लेते हैं। दोस्तों ये हो गए हैं यहाँ पर हमारे मक्के के आटे के और मटर के सैंडविच खाने के लिए तैयार। देखिए कितने बढ़िया बने हैं और बहुत ही आसानी से सैंडविच निकल के बाहर आ गए हैं। तो आप एक बार इन सैंडविच को ज़रूर बनाकर खाएं क्योंकि जो सैंडविच है खाने में बहुत बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट होते हैं और ख़ासकर ये बच्चों को बहुत पसंद आते हैं। और सबसे अच्छी बात कि इनको बनाने के लिए ब्रेड का इस्तेमाल नहीं किया जाता है तो ये नुकसान भी नहीं करते हैं। तो एक बार आप इन सैंडविच को ज़रूर बनाएं। रेसिपी अच्छी लगे तो अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेम्बर्स के साथ इसको शेयर कीजिए। सुखी रहिए, स्वस्थ रहिए। मिलेंगे आपके साथ नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए बाय बाय।